जिन्दगी एक हसी सपोई, ने, ऐसा सुना है, पढ़ा है, लेकिन समझ नहीं आ रहा, वो कहते हैं ना, कि जटक खुद पर जिस बात का अनवन हो, तब तक सवाल सवाल ही देता है, ठेक उसी प्रकार, मैं अपनी जिन्दगी को समझते हूं, यहां तक आ पहुचा हूं, बिना किसी सवाल को समझे, कि आखिरिये जिन्दगी है क्या, मगर एक वादा करता हूं आपसे, कि जिस दिन मुझे यह समझ में आ जाएगा, कि जिन्दगी खुबसूरत है, इसका अनवा हो जाएगा, तो यकीन मानो दोस्तो, फलसफे और सचाई में उतना ही अंतर होगा, जितना इस सबक्त सचाई और फलसफे में है, मेरी धद्यापा के शर्मा जी, जो बहुत अची बाते करते हैं, उनकी बाते सुनने का मन ही बहुत करता है, परियाज जि मैं अपने साथ होता हूँ, तनहा, अखेला, तो लगता है, जो बाते रूना कहीं दिए, वो हकीकत में किती सच है, परियाज जिब करता हो तो होता है नहीं है, फिर मैं अपने आप से पूछता हूँ, क्या क्यों होता है, क्यों होता है, क्यों होता है, जिस बात को मैं समझने चाहता हूँ, पास समझ में तो अती है, लेकि महसूस नहीं होता, और फिर ये चटपढार, शाद ये कुला